दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि प्राइवेट गाड़ी को commercial कराने में कितना खर्चा आता है और इस पे ऊपर क्या क्या प्रोसेस आपको करना पड़ता है। जो भी मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारे चीज़ों के बारे में आज का ब्लॉग है। अगर आप कोई भी प्राइवेट गाड़ी है आपके पास, उसको commercial कराना है और commercial कराना आपका भी एक क्वेश्चन है, आपके मन में सवाल है, तो कितना खर्चा आएगा और क्या क्या प्रोसेस होगा। तो आज का आज का ब्लॉग इसी के ऊपर है। ब्लॉग अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना है, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों आज का ब्लॉग कर लेते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ प्राइवेट गाड़ी को commercial कराने में कितना खर्चा आता है और क्या क्या प्रोसेस होता है, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और वहाँ पर आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी और सारी चीज़ें इंक्वायरी आपको किस चीज़ चीज़ पे आपको डिपेंड करना है, उसके ऊपर फोकस करना है, इंक्वायरी करना है, उसके बाद ही आपको प्राइवेट गाड़ी को commercial कराना है। तो सबसे पहले आपके पास कोई भी गाड़ी है, आप उसको प्राइवेट से commercial कराने का प्रोसेस करना चाह रहे हैं तो वो प्रोसेस होगा आर टी ओ के अंदर किसी एजेंट के थ्रू। अब आपको इस चीज़ की इंक्वायरी करनी है। इन सारे कामों से पहले आपको सबसे पहले मेन फोकस जो चीज़ों का होता है ना, डॉक्यूमेंट से लेकर के, उन चीज़ों के बारे में आपको सबसे पहले जान लेना है। मेन चीज़, अगर आपकी गाड़ी पेट्रोल है, सी एन जी करा रहे हैं, सी एन जी उसके ऊपर फिटिंग करा रहे हैं, तो उस गाड़ी के ऊपर R T O C N G approval देगा क्या नहीं देगा, इसकी इंक्वायरी करनी है। ओला उबर में वही गाड़ी आप अटैच करेंगे तो आपको सबसे पहले ओला उबर के ऑफिस में किसी एजेंट से उसकी इंक्वायरी करनी है कि इतनी पुरानी गाड़ी है, ओला उबर में लगेगी क्या नहीं लगेगी, इस चीज़ की इंक्वायरी आपको निकालनी है। ये सारी चीज़ों की इंक्वायरी निकालने के बाद अपनी गाड़ी जो भी है उसमें पैसे लगा रहे हैं, उसमें खर्चा कर रहे हैं, तभी आपको उसके आगे का प्लान करना है, खर्चा करना है। तो आपको अगर कोई भी प्राइवेट गाड़ी आपको commercial कराने जाना है तो उसका खर्चा कितना आता है वो मैं आपको बता दूं। एक इसकी एक यहाँ पे कमेंट आया था भाई का मेरे पास। अब भाई ने सारा कुछ इंक्वायरी करने के बाद मैंने भाई को बता दिया था पहले ही, उसने मेरे काफ़ी सारे वीडियो देखे हैं और वीडियो देखने के बाद अपनी गाड़ी को, गाड़ी का यहाँ पे लिखा है भाई मैंने इंक्वायरी की थी वहाँ पे जेटा गाड़ी है मेरी और आठ हज़ार रुपये प्राइवेट से commercial करने का खर्चा बताया है और उसने भाई ने करा भी दिया, मतलब दे भी दिया और प्रोसेस चालू भी हो गया। तो ठीक है, इसी तरीके से आपको भी अपनी गाड़ी के बारे में सबसे पहले इंक्वायरी कर लेना है सारी चीज़ों के अंदर, ओला उबर के ऑफिस से लेकर के आर टी ओ ऑफिस agent तक को जो भी आप कराना है। अगर सी एन जी फिटिंग करा रहे हैं उसके अंदर भी आपको इंक्वायरी करनी है कि हम जो गाड़ी में सी एन जी लगवा रहे हैं उस गाड़ी के अंदर जो भी सी एन जी लगा रहे हैं, किट लगा रहे हैं, वो आर टी ओ के हिसाब से अप्रूवल है क्या नहीं है, इंश्योरेंस पे चढ़ेगी कि नहीं चढ़ेगी, आर सी बुक पे चढ़ेगी कि नहीं चढ़ेगी, इन सारी चीज़ों को आपको फाइनली कर लेना है। उसके बाद ही आपको पैसे खर्च करने हैं। यहाँ पे आपको खर्चे की बात कर लूँ कि आपकी गाड़ी प्राइवेट से commercial कितने आएगी। जिस तरीके से यहाँ पे आ, मैंने आपको एक, एक कमेंट दिखाया, इसमें अंदर लिखा है आठ हज़ार रुपये खर्चा प्राइवेट से commercial करने का आठ हज़ार रुपये। इसी तरीके से मैं आपको बोलता हूँ मेरी सिटी के अंदर दस हज़ार रुपये का आपका टोटली खर्चा हो जाता है, जो भी अपने स्टेडियम, रेडियम, वीडियम वगैरह वगैरह जो भी लगा स्पीड गवर्नर वो चीज़ अलग हो जाती है, अगर वो भी इंक्लूड करते हैं तो भी वो भी दस हज़ार के अंदर आ जाता है। बाकी अलग अलग शहरों के अंदर, सिटियों के अंदर क्या क्या पॉलिसी और टर्म एंड कंडीशन होते हैं उसके हिसाब से भी काम होता है। तो वो जब खर्चा अगर आप अगर प्लस करेंगे, जैसे कि पैनिक बटन है, स्पीड गवर्नर है, और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपको लगानी पड़ती है अपनी सिटी और स्टेट की पॉलिसी के हिसाब से। इन चीज़ों को जान लीजिए। यहाँ पे खर्चा कितना होता है वो मैंने आपको बता दिया। डॉक्यूमेंट्स में आपको सारी चीज़ें इंक्लूड करनी है तभी आपकी गाड़ी लीगल होगी, नहीं तो वगैरह इलीगल हो गई आपकी। अगर गाड़ी के अगर आपने सी एन जी फिट करा रखी है और आपने उस गाड़ी को आर सी बुक पे ऊपर उसके ऊपर नहीं लिखा है petrol plus C N G, तो वो आपकी सी एन जी किसी काम की नहीं है। अगर इंश्योरेंस कॉपी के ऊपर नहीं लिखा है पेट्रोल प्लस सी एन जी, तो भी आपका इंश्योरेंस वो जो गाड़ी का है वो किसी काम का नहीं है। यहाँ पर अगर मुझे इंश्योरेंस से याद आया कि जो प्राइवेट गाड़ी होती है उसका इंश्योरेंस अलग होता है। जब आपकी कन्वर्ट गाड़ी हो जाएगी, ट्रांसफ़र गाड़ी हो जाएगी, तो वहाँ पर आपका नंबर चेंज हो जाएगा। जो आपकी गाड़ी का नंबर पहले था, बाद में जब ट्रांसफ़र हो गई तो गाड़ी का नंबर दूसरा हो गया। अब ये दोनों में चीज़ों पर डिफरेंट हो गया। अब यहाँ पे आपको ये समझ लेना है, काफ़ी सारे भाइयों के कमेंट आते हैं कि आसिफ भाई जो प्राइवेट गाड़ी का इंश्योरेंस था वही चलेगा क्या, वहाँ पे दूसरा कराना पड़ता है। आपकी गाड़ी commercial हो गई तो commercial में गाड़ी पर जो भी नंबर आपका आने वाला है वही नंबर पे आपको दूसरा इंश्योरेंस रखना पड़ेगा, आपको दूसरा इंश्योरेंस पॉलिसी लेना पड़ेगा, क्योंकि जो पहले वाला इंश्योरेंस था वो था आपकी प्राइवेट गाड़ी का। आपने अभी प्राइवेट से commercial करा लिए तो आपका इंश्योरेंस हो गया commercial गाड़ी का, तो आपको नया commercial गाड़ी का इंश्योरेंस अलग से कराना होता है और उसके जो चार्जेस होते हैं वो अलग होते हैं। प्राइवेट गाड़ी के इंश्योरेंस में अगर बारह हज़ार आ रहे हैं तो आपने commercial करा लिया, तो एक एग्जांपल करके बता रहा हूँ, तो बीस हज़ार भी होगा, अठारह हज़ार भी होगा, चौबीस हज़ार भी होगा। इस सारी चीज़ों को क्लियर कर लेना है, समझ लेना है, विद प्रूफ के साथ सारी डॉक्यूमेंट आपको कैरी कर लेना है। सारे डॉक्यूमेंट्स के ऊपर जितने भी पेपर्स होते हैं गाड़ी के सारे कुछ चेक कर लेना है, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको फाइनली करना है। तो दोस्तों आज का ब्लॉग इतना ही था, फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।